हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to our channel. जैसा फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं, HSSC Female Superviser का एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक आ चुका है। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि आपका जो एग्ज़ाम है फीमेल सुपरवाइज़र का HSSC का, वो सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी को होना है। अभी तक के लिए तो यही फाइनल हुआ है कि सेवनटीन्थ जनवरी को आपका एग्ज़ाम होना है। अगर सेवनटीन जनवरी को आपका एग्ज़ाम होता है तो आपके एडमिट कार्ड जो है वो सिक्स्थ जनवरी तक आ जाएंगे दोस्तों। हाँ, सिक्स जनवरी का जो है आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। सिलेबस क्या है दोस्तों, वो मैंने आपको एक पहले वीडियो में बता रखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तैयारी कैसे करनी है और भी अच्छी अच्छी बातें आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। उससे पहले फ्रेंड्स मैं आप सभी के साथ एक इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। अगर आप फ्रेंड्स महाराष्ट्र सीईटी की तैयारी कर रहे हैं, महाराष्ट्र सीईटी की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy के ऊपर Free Practice Test की सीरीज जो है वो आ चुकी है। लेकिन फ्रेंड्स ये फ्री तभी होगी तभी आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं EXAMINFO कोड यूज करेंगे। इसके लिए लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ये Free Practice Test की सीरीज 23 नवंबर से स्टार्ट हो चुकी है, 25 दिसंबर तक चलने वाली है, तो 2 से 3 दिन बचे हैं। आप इस Free Practice Test सीरीज का फ़ायदा जो है उठा सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके इसमें Enroll आप कर लीजिएगा। लाइव क्विजेज जो है महाराष्ट्र सीईटी के लिए Unacademy पर आपको डे बाय डे मिलते रहते हैं। और साथ में बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, अगर महाराष्ट्र सीईटी की आप अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो रैंकर्स बैच भी जो है लॉन्च हो चुका है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर से, जिसके लिए भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। EXAMINFO कोड जो स्क्रीन पर दिया गया है, इसको जब आप वहाँ पर अप्लाई कर दोगे तो 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी आपको मिल जाएगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर फ्रेंड्स आप इस रैंकर्स बैच के अंदर ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा अगर आप महाराष्ट्र सीईटी की प्रिपरेशन। तो फ्रेंड्स चलिए अब बात कर लेते हैं HSSC Female Superviser Exam की। दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं कि आपका एग्ज़ाम जो है वो सेवनटीन जनवरी को है, दिन बचे हैं बहुत कम, यानी कि अभी केवल और केवल 20 डेज या फिर 25 डेज आपके पास हैं। इन अंतिम 25 दिनों में आपको कैसे तैयारी करनी है, सिलेबस क्या है, तो सिलेबस के लिए मैंने डिटेल्ड वीडियो बना रखी है, फिर भी मैं आपको एक बार ब्रीफ में बता देता हूँ कि आपका इसके अंदर मैथ्स, इंग्लिश या फिर हिंदी और साथ में रीजनिंग और हरियाणा जी के ये आने वाला है आपका सिलेबस। कंप्यूटर इसके अंदर नहीं है दोस्तों, आपके लिए एक प्लस पॉइंट ही होने वाला है। अब आप कहेंगे कि सर ग्रेजुएट और लो कैटेगरी के एग्ज़ाम के लिए थोड़ा सा सिलेबस में कोई डेविएशन है क्या, तो ऐसे में मैं बता दूं इसमें कुछ भी डेविएशन नहीं है, बिल्कुल सेम है। और एग्ज़ाम का लेवल आप समझ ही सकते हैं कि HSSC किस लेवल का एग्ज़ाम बना सकता है, लेकिन डरने की ज़रूरत है नहीं। जो कंप्यूटर सबसे हार्ड लेवल का होता है वो इसके अंदर इंक्लूड ही नहीं है। आपको लिए अगर डिटेल में सिलेबस जानना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वो देख लें। तैयारी कैसे करनी है, सबसे मेन चीज़ यही है अब अंतिम दिनों में। वैसे तो आपने हरियाणा जी की पढ़ रखी है, आपने मैथ्स भी पढ़ रखे होंगे। लेकिन फ्रेंड्स मैं तो यही कहना चाहूँगा कि हरियाणा जीके के 25 से 30 क्वेश्चन इस एग्ज़ाम के अंदर आने हैं, जो कि एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होगी। देखिएगा फ्रेंड्स, जो फीमेल सुपरवाइजर के एग्ज़ाम है उसके अंदर मैथ्स सभी की प्रॉब्लम रहती है और मैथ्स थोड़ा हाई लेवल का भी है, तो मैथ्स के अंदर जो है सभी के एक जैसे ही नंबर बनने वाले हैं, कोई ज़्यादा डेविएशन नहीं होगा एक या दो नंबर का। लेकिन फ्रेंड्स जो थर्टी नंबर आपके आने वाले हैं, थर्टी क्वेश्चन आने वाले हैं हरियाणा जीके के, अगर उसकी प्रिपरेशन आपकी अच्छी सी नहीं है तो आप जो है यहाँ पर मात खा सकते हैं इस एग्जाम के अंदर। तो फ्रेंड्स सबसे पहला मेरा यही सजेशन है आप सभी के लिए कि हरियाणा जीके के अंदर कोई भी नंबर मत कटने देना, कोई भी क्वेश्चन गलत मत करके आना। बिल्कुल छोटा सा सिलेबस है और मैं बात करूँ तो मेरा कम से कम 17 से 18 वीडियो पड़ी है और उन्हीं में से आपका सिलेबस कवर हो जाएगा। आप प्ले लिस्ट में जाकर देख भी सकते हैं, उन्हीं 18 वीडियो में से आपका कंप्लीट सिलेबस जो है कवर हो जाएगा। Exam date female supervisor friends आप सभी को पता है सेवनटीन्थ जनवरी को, एक बार फिर से ध्यान कर ले जिसको नहीं पता है, सेवनटीन्थ जनवरी से आपका ये एग्ज़ाम होने वाला है HSSC Female Superviser का। बहुत कम दिन बचे हैं, केवल 25 दिन, और इन 25 दिनों में कम से कम आपको डेली एक से डेढ़ घंटे हरियाणा जीके पढ़नी है और एक से डेढ़ घंटे मैथ्स पढ़ना है। रीजनिंग आप सभी को आती ही होगी जहां तक मैं उम्मीद कर रहा हूं, जिस लेवल की पूछी जाएगी रीजनिंग। फिर भी जो है फ्रेंड्स आप एक बार क्यूब वाले क्वेश्चन देख लें, एक बार जो है सीरीज वाले क्वेश्चन भी वहां पर जो है नज़र मार लें। तो फ्रेंड्स ये जो है आपका टोटल सिलेबस रहने वाला है। आपको मेन चीज़ जो फोकस करनी है परसेंटेज और लाभ हानि वाले, प्रॉफिट लॉस वाले सवाल है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रखते हैं और काफ़ी पूछे जाते हैं। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर जो है कुछ जो है जो ये होते हैं आपके, पहले बड़ी ब्रैकेट खोलनी होती है फिर छोटे ब्रैकेट, कुछ एक या दो क्वेश्चन उससे रिलेटेड भी देखने को मिल सकते हैं। तो इन सभी को को का भागु योग जो है आप याद करके जाएं। और थोड़े थोड़े मैं बात करूँ तो साइन थीटा कोस थीटा इनकी वैल्यू भी आपको याद होनी चाहिए। वो टेबल जो टेंथ क्लास के अंदर होती है उसको अपने टिप्स पर आप याद करके जाएं। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से जो है आप इस फीमेल सुपरवाइजर के एग्जाम को ईजिली क्लियर कर लोगे। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आपको और भी ज़्यादा अपडेट हम देते रहेंगे इस वीडियो के थ्रू हमारे चैनल पर, तो चैनल से जुड़े रहें। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.